नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. आज पूरा भारत कोरोना के गंभीर चपेट में है। अब कोई ऐसा राज्य नहीं रह गया जहां कोरोना ने अपने पांव नहीं पसारे हों। दुनिया भर के सबसे ज्यादा संक्रमित देशों में देखते ही देखते भारत कब लगातार ऊपर चढ़ता चला गया पता ही नहीं चला। लेकिन देश भर में लचर स्वास्थ्य व्यवस्था होने के बावजूद हमारे देश में कोरोना से रिकवरी का रेशियो ठीक ठाक है। तो वहीं दूसरी ओर कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या भी मरीजों की संख्या के अनुपात में दूसरे देशों से कम है और ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे देश के लोगों में रोग प्रतिरोधक क्षमता यूरोपीय देश के लोगों की तुलना में शायद थोड़ा बेहतर है। इस वक्त मौसम तेजी से बदल रहा है और इस चेंजिंग वेदर में सर्दी जुकाम और सामान्य फ्लू होना आम बात है। लेकिन अब इस कोरोना ने सभी लोगों के मन में डर का माहौल पैदा कर दिया है। हर कोई इस कोरोना से बचने के उपाय अपनाना चाहता है, लेकिन डर का माहौल इतना है कि हल्की खांसी या जुकाम में भी लोग दहशत में आ जा रहे हैं, क्योंकि कोरोना के लक्षण भी कॉमन कोल्ड जैसे ही हैं। सर्दी, नाक बहना, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ आदि। इस वजह से लोगों के लिए इस बीमारी को पहचानना मुश्किल हो रहा है। ऐसे में बेहद जरूरी है कि आप इन बीमारियों से बचाव के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने पर काम करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अप्रैल के राष्ट्र के नाम संबोधन में सप्तपदी की बात कही थी और कोरोना से लड़ने के लिए सात मंत्र दिए थे, जिसमें से एक मंत्र इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने का था। पी एम ने कहा था कि अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ayush mantralaya द्वारा दिए गए निर्देशों का ही पालन करें। ayush mantralaya ने इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जो सेल्फ केयर guidelines जारी की है उसकी पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। लेकिन उससे पहले एक बात का ध्यान रखें, यह guidelines केवल इम्यूनिटी बढ़ाने या रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाने के लिए है, यह कोरोना का इलाज नहीं है। इसलिए अगर आप कोरोना संक्रमित हैं तो डॉक्टर के सलाह से ही किसी भी चीज या दवाइयों का सेवन करें। ayush mantralaya ने इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए अपनी गाइडलाइंस में कुछ सामान्य तरीके बताए हैं, जिसको अगर आप अपने दैनिक जीवन में शामिल करते हैं तो वे आपके शरीर को स्वस्थ रखने और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करेंगे। ayush mantralaya के अनुसार गर्म या सुसुम पानी इम्यूनिटी को बढ़ाने में सहायता करता है, इसलिए जब भी पानी पिए गर्म या सुसुम पानी ही पिए। खाना बनाने में हल्दी, जीरा, धनिया, लहसुन का उपयोग अवश्य करें। कोशिश करें कि योगासन, प्राणायाम और ध्यान हर दिन कम से कम तीस मिनट तक जरूर करें।
सुबह की शुरुआत हर दिन एक चम्मच च्यवनप्राश के साथ करें। जिन लोगों को डायबिटीज की समस्या है वे शुगर फ्री च्यवनप्राश का सेवन कर सकते हैं। हर्बल टी या काढ़ा का सेवन दिन में एक बार जरूर करें। इसके लिए तुलसी, दालचीनी, काली मिर्च, अदरक और मुनक्का को एक साथ पानी में उबाल लें और छानकर इस पानी का सेवन करें। ऐसा आप दिन में एक से दो बार कर सकते हैं। अगर आपको इस काढ़े को पीने में टेस्ट की वजह से कोई दिक्कत आए तो टेस्ट के लिए आप इसमें गुड़ या नींबू का रस मिला सकते हैं। अगला है गोल्डन मिल्क का सेवन। आधा चम्मच हल्दी को एक सौ पचास एम एल दूध में मिलाकर दिन में एक से दो बार पी सकते हैं। हालांकि यह ध्यान रखें कि गोल्डन मिल्क के सेवन से तुरंत पहले या इसके तुरंत बाद खाना नहीं खाना होना चाहिए। ayush mantralaya ने सूखी खांसी और गले में दर्द के उपचार के लिए भी आयुर्वेदिक सलाह दी है। ayush mantralaya के अनुसार अगर आपको सूखी खांसी और गले में दर्द है तो पुदीने की पत्तियां और अजवाइन लेकर इन्हें पानी में उबाल लें और इस पानी की भाप लें, इससे आपको जरूर लाभ होगा। और अगर आपको कफ या गले में दिक्कत हो तो लौंग का पाउडर शहद या चीनी के साथ मिलाएं और दिन में दो से तीन बार इस मिश्रण का सेवन करें। हालांकि इस बात का ध्यान रखें कि ये तरीके सामान्य तौर पर होने वाली सूखी खांसी या गले में दर्द की स्थिति में अपनाए जाते हैं। अगर इसके बाद भी आपके शरीर में ये लक्षण बने रहते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ayush mantralaya के अनुसार यह सभी जानकारियां देश के जाने माने आयुर्वेदाचार्यों द्वारा दी गई है। आप अपनी जरूरत और सुविधा के हिसाब से इन्हें अपने दैनिक जीवन में शामिल कर सकते हैं। यह सभी उपाय बदलते मौसम में होने वाली स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतों से लड़ने और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में सहायक होती हैं। आप जाते जाते आपको फिर से आगाह कर दूं कि आप इन विधियों को कोरोना के इलाज के रूप में ना लें। अगर आप कोरोना संक्रमित हैं तो डॉक्टर के सलाह से ही किसी भी चीज या दवाइयों का सेवन करें। धन्यवाद।